हिंदू बालिकाओं के साथ दुष्कर्म का एक माह में पांचवा केस सामने आया है। थाना जगदीशपुरा क्षेत्र से 15 वर्ष की एक हिंदू बालिका को दूसरे समुदाय का युवक बहला फुसलाकर भगा ले गया था। बालिका के साथ दो दिन तक दरिंदगी की गई। बालिका सातवें दिन किसी तरह घर लौटी और आपबीती सुनाई। परिजनों की तहरीर पर पुलिस ने दुष्कर्म का मुकदमा दर्ज किया है।
आगरा में हिंदू बालिकाओं के साथ दुष्कर्म का एक माह में पांचवा केस सामने आया है। थाना जगदीशपुरा क्षेत्र से पंद्रह वर्ष की हिंदू बालिका को दूसरे समुदाय का युवक बहला फुसलाकर भगा ले गया। बालिका के साथ दो दिन दरिंदगी की गई। बालिका सातवें दिन किसी तरह घर लौटी। बालिका के लापता होने की घटना के ग्यारहवें दिन बाद केस दर्ज किया गया। इससे पहले आगरा के थाना शाहगंज में पिछले एक माह में हिंदू बालिकाओं से दुष्कर्म के चार केस दर्ज किए जा चुके। पीड़ित बालिका बीते बारह अगस्त सुबह घर का कुछ सामान लेने के लिए बाहर निकली थी। इसके बाद वह घर नहीं लौटी तो उसके माँ बाप को चिंता होने लगी। बेटी को देखने के लिए आसपास की दुकानों में पूछताछ की, लेकिन उसका कहीं पता नहीं चला। परिजनों को पुलिस की भी कोई सहायता नहीं मिली। छह दिन तक परिजनों का बेटी की तलाश में रो रो कर बुरा हाल हो गया। पूरा परिवार इस चिंता में डूब रहा कि बेटी आखिर गई तो गई कहाँ। कहीं से कोई मदद न मिलने के बाद आखिर में परिवार ने भगवान भरोसे छोड़ दिया। 18 अगस्त को बालिका घर लौटी। बेटी ने आप बीती बताई तो परिजन बेटी के साथ खुद भी रोने लगे। बेटी ने रो रो कर बताया माँ बाप को अपना दर्द। बेटी की आप बीती सुनने के बाद माँ बाप ने उसे सीने से लगाकर उसका दर्द हल्का किया। बालिका ने बताया कि उसे आरोपी जावेद बहला फुसलाकर अपने साथ टिर्री में लेकर बस में बैठ गया और उसके साथ रेप किया। लखनऊ में बस के ड्राइवर ने किशोरी की मदद की और उससे पुलिस के हवाले किया। पुलिस ने आरोपी से पूछताछ की तो उसने पहले बहन बताया, लेकिन बालिका ने जब सच बताया तो लखनऊ पुलिस ने बालिका को किसी तरह आगरा भेज दिया। पीड़ित बेटी ने मां बाप को बताया कि वह बड़ी हिम्मत करके घर लौट सकी है। आरोपी जावेद पुत्र गुलाम रसूल आगरा के जगदीशपुरा थाना क्षेत्र के अंतर्गत अमरपुरा में रहता है। पीड़ित बालिका की मनोदशा अभी ठीक नहीं है। पीड़ित की मां ने पूरे प्रकरण की जानकारी पुलिस को दी। मामले में हिंदूवादी नेता भी सक्रिय हो गए हैं। थाना जगदीशपुरा क्षेत्र ने इस प्रकरण में 22 अगस्त यानी कल बीते दिवस को आरोपी के खिलाफ रेप का केस किया है। बालिका की गुमशुदगी के बारे में थाने में पहले से कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं थी। फ़िलहाल परिजन की तहरीर पर मुकदमा दर्ज किया गया है। सी न्यूज़ के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।